नमस्कार साथियों, आज का हमारा यह वीडियो हमारे एक शिक्षक साथी की समस्या का समाधान है। समस्या है कि हमने तो सीएल यानी आकस्मिक अवकाश मानव संपदा पोर्टल पर अप्लाई किया था, परंतु फिर भी मेरा वेतन कट गया और अनुपस्थिति लगा दी गई है। इसके लिए हम क्या करें ताकि हमारा वेतन, कटा हुआ वेतन वापस आ जाए। तो साथियों देखिए, अनुपस्थिति लगने के दो ही कारण होते हैं। पहला तो अनुश्रवण के दौरान यानी निरीक्षण के दौरान आपका विद्यालय में उपस्थित न होना, और दूसरा होता है 21 तारीख से लेकर 25 तारीख तक जो आपके प्रधानाध्यापक द्वारा उपस्थित लॉक की जाती है, अटेंडेंस लॉक की जाती है मानव संपदा पोर्टल पर, उसमें लीव पेंडेंसी को इग्नोर करना, ध्यान न देना, किसी की लीव पेंडेंसी को ध्यान न देते हुए एक्सट्रैक्ट लीव में ओके दबा देना, बिना यह जाने कि क्या सबकी सारे समस्त स्टाफ की जो लीव है वो अप्रूव हो चुकी हैं या नहीं हुई है। तो इन्हीं दो सूरत में क्या होता है कि अनुपस्थिति किसी भी कर्मचारी की लग जाती है, जिसके कारण वेतन जो है वो कट जाता है दो चार दिन का। तो यदि ऐसा हो जाता है तो उसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसके लिए हमने यहाँ पर जो स्टेप लिखी है वो तीन माह की है। तीन माह के अंदर आपका वेतन जो है वो आ जाएगा। इसके लिए सबसे पहले देखिए, सीएल आकस्मिक अवकाश हेतु आवेदन करने के साक्ष्य, यानी आपने आवेदन किया था उसका साक्ष्य मानव संपदा पोर्टल से स्क्रीनशॉट लेकर, अब वो स्क्रीनशॉट कहाँ से लेंगे आप? आप लीव मॉडल मॉड्यूल पर जाएंगे, माई लीव वाले कॉलम में जाएंगे, फिर माई लीव से आप लीव स्टेटस पे पहुंचेंगे। लीव स्टेटस के कॉलम पर जाकर वहां से प्राप्त करेंगे। लीव स्टेटस वाले कॉलम में आपको दिखेगा कि आपकी लीव जो है वो अप्रूव नहीं हुई है अभी तक, ठीक है, लीव पेंडेंसी पड़ी होगी। यदि आपके उसमें नहीं होगी तो आपके प्रधानाध्यापक के अदर लीव में, लीव पेंडेंसी में आपकी लीव जो है वो पड़ी हुई होगी, जिसमें उन्होंने अभी तक अप्रूव नहीं की होगी। तो आपको वहाँ से उनके मानव संपदा पोर्टल से स्क्रीनशॉट लेकर उसकी फ़ोटो कॉपी करवाएँगे आप स्क्रीनशॉट की, और श्रीमान खंड शिक्षा अधिकारी जी को तुरंत उपरोक्त प्रमाण या साक्ष्य संलग्न करते हुए प्रार्थना पत्र लिखते हुए कटे हुए दिनों का वेतन प्राप्त हेतु विषय, आप विषय में डालेंगे कि इतने दिन का, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, एक दिन, जितने दिन का भी आपका वेतन कटा है वो दिन आप लिख, लिखेंगे, उसमें मेंशन करेंगे विषय में वेतन एरियर के रूप में आरहित करने हेतु प्रार्थना पत्र, ये पड़ेगा विषय। एवं अपने प्रधानाध्यापक से मोहर हस्ताक्षर कर प्रमाणित कराते हुए बीआरसी पर डाक रिसीवर को देकर रिसीविंग प्राप्त करें। सबसे पहले तो आपको ये करना है, ये प्रार्थना पत्र इस तरह से देना है। और ये ध्यान रखें कि आप प्रार्थना पत्र किसी भी तरह का हो और आप कहीं भी दें, उसकी रिसीविंग आप ज़रूर प्राप्त करें। यदि आपको रिसीविंग देने से अमुक व्यक्ति मना करता है तो सक्षम अधिकारी से संपर्क करें तुरंत। यदि वो सक्षम अधिकारी भी मना करते हैं तो उनसे ऊपर जो अधिकारी हैं आप उनसे संपर्क स्थापित कीजिए, आपको रिसीविंग ज़रूर देनी होगी। इसके बाद देखिए, यदि आपने बीआरसी पर प्रार्थना पत्र दे दिया, अब आप एक माह का वेट कीजिए, इंतज़ार कीजिए। एक माह का इंतज़ार करने के उपरांत भी आपका अगर वेतन नहीं आता है तो अब क्या करना है, एक माह या एक वेतन भुगतान हो जाने के बाद अगले माह का हो जाता है और आपका वेतन एरियर के रूप में एक या दो तीन दिन का नहीं आता है तो पुनः पूर्व प्रार्थना पत्र की प्रक्रिया अपनाएँ, यानी फिर से एक प्रार्थना पत्र लिखें। परंतु अब प्रार्थना पत्र आपको किसको देना है, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को देना है। अब प्रार्थना पत्र आपको जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को प्रेषित करें। और कैसे प्रेषित करेंगे, संलग्नक में एक पावती, एक रिसीविंग और बढ़ा दें। बीआरसी में प्रेषित प्रार्थना पत्र, आपने जो बीआरसी पर प्रार्थना पत्र दिया था उसकी रिसीविंग ली थी। अब ये नहीं कि वो रिसीविंग आपने उसमें लगा दी और आपके पास सारी रिसीविंग खत्म, नहीं, उस रिसीविंग की फोटोकॉपी कराकर आपने जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय या महोदया को जो प्रार्थना पत्र दिया है उसमें ये बीआरसी वाला प्रार्थना पत्र जो है उसकी फोटोकॉपी उसमें आप संलग्न करेंगे और साथ ही साथ मानव संपदा पोर्टल पर जो लीव स्टेटस है उसमें आपकी जो लीव दिखाई दे रही है, जो आपने अप्लाई किया है, जिसमें आपका लीव रेफरेंस है, यानी आवेदन संदर्भ संख्या जिसमें दिखाई दे रही है, आपने जो दी है उसका स्क्रीनशॉट भी आप संलग्न करेंगे अपने प्रार्थना पत्र में। और अब आप देंगे कहाँ? जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को। तो ये हो गई आपकी प्रार्थना पत्र की दूसरी प्रक्रिया। अब आप दो माह यानी एक महीने और इंतजार करेंगे, ठीक है। दो माह का और इंतजार करने के उपरांत भी यदि आपका वेतन नहीं आता है तो आप क्या करेंगे? तो पोर्टल पर ऑनलाइन दोनों प्रार्थना पत्र बीआरसी पर बीआरसी और बीएसए कार्यालय क्रमशः संलग्नक के रूप में अपलोड किए जाएंगे, शिकायत के रूप में मुख्यमंत्री पोर्टल पर। अब आपका तीसरे मंथ में कटा हुआ जो वेतन है जि, जितने दिन का, वो आना तय है। और इसके साथ ही साथ जहाँ जहाँ आपने प्रार्थना पत्र पूर्व में दिए हैं उनको भी इसका जवाब दे होगा। इस पूरी प्रक्रिया में तीन माह से ज़्यादा समय नहीं लगेगा और आपका कटा हुआ वेतन आपको मिल जाएगा। मेरा निवेदन है, समस्याएं तो जीवन में आती ही रहती हैं, परंतु निवारण सही ढंग से करने से भ्रष्टाचार को बढ़ावा नहीं मिलेगा। उपरोक्त समस्या उत्पन्न ही न हो, इसके लिए क्या करें? देखिए, ये जो समस्या उत्पन्न हुई है ये आगे से उत्पन्न ही ना हो या किसी और के साथ हो ही ना, इसके लिए एक सहायक अध्यापक की क्या ड्यूटी है और एक प्रधानाध्यापक की क्या ड्यूटी है। तो देखिए, जो उपस्थिति लॉक की जाती है 21 तारीख से लेकर और 25 तारीख के बीच में, तो उससे पहले आपको मानव संपदा पोर्टल पर हर किसी सरकारी कर्मचारी को अपनी खुद की लीव मॉड्यूल में जाकर माई लीव में लीव स्टेटस में देखें कि सारी लीव जो आपने अप्लाई करी हैं, चाहे वो सीएल हो, चाहे सीसीएल हो, चाहे वो मेडिकल लीव हो, चाहे मैटरनिटी लीव हो, जो कुछ भी लीव हैं, क्या वो अप्रूव हो चुकी हैं? यदि अप्रूव हैं तब तो सही है, तो आपके यहाँ लीव को सॉरी अटेंडेंस को लॉक किया जा सकता है आपके हेड इंचार्ज द्वारा। और यदि किसी की भी लीव पेंडेंसी अभी बनी हुई है, लीव कोई अप्रूव होने से रह गई है, और तो आप बहुत जल्दी उसको अप्रूव कीजिए, उसके बाद ही आप अटेंडेंस लॉक करें। यहाँ पर देखिए हमने लिखा भी है, सहायक अध्यापक को चाहिए कि अपने मानव संपदा पोर्टल पर 20 तारीख को, यानी 21 से 25 के बीच में अटेंडेंस लॉक होती है, तो 20 तारीख को ही माई लीव में लीव स्टेटस चेक करें कि इस माह की सारी छुट्टियाँ स्वीकृत की जा चुकी हैं या नहीं। यदि हाँ तो प्रधानाध्यापक को सूचित करें, कॉल करें कि हमारी लीव जो है ना ये अभी आपने अप्रूव नहीं करी है और इसको अप्रूव कीजिए, स्वीकृत कीजिए, तब आप हमारी उपस्थिति लॉक करें। ठीक है। और एक प्रधानाध्यापक को भी इतना ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना चाहिए, वो भी लीव जो है एक बार चेक कर लें, अदर भी अदर लीव और माई लीव, लीव मॉड्यूल में जाएं और अदर लीव और माई लीव, अपनी लीव भी चेक कर लें कि भाई उनकी भी लीव जो है वो खंड शिक्षा अधिकारी महोदय ने अप्रूव कर दी है या नहीं, और उनमें चेक करें तो उसमें लीव रिक्वेस्ट पेंडेंसी में देखें कि लीव सारी अप्रूव हो चुकी है या नहीं। अगर हो गई है तो उपस्थिति को लॉक कर दें। तो यदि इतना कर लिया जाएगा तो बहुत सी ऐसी वेतन कटने वाली समस्याएं और उपस्थिति लॉक होने वाली समस्याओं से हमें मुक्ति मिल जाएगी। और साथियों, मेरा निवेदन है कि यदि आप हमारे चैनल के लिए अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इसको अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करें। और साथियों, एक निवेदन और भी है कि अपनी हर प्रकार की शिक्षा से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनको हमारे सामने रखिए, हम उनका यथासंभव समाधान करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।